मनु जी ने एक गरंद लिखा है जिसका नाम है मनु इस्मृति बहुत बिलक्षन गरन के आज दुरभाग के हैं समाज का के मनु इस्मृति का बड़ा पुर्जोर बिरोधवी लोग कर रहे हैं उसको जलाया जाता है कहीं उसका कुछ किया जाता है पर हम प्राड़ना करना चा से बेवार करना सरवता अनोचे दे जब मुगल सासन हमारे राष्ट में हुआ तो मुगलों ने सोचा कि जब तक इन हिंदूओं में आपसी एकता है हम भारत पर राजनी कर सकते हैं इनको तोड़ नहीं सकते हैं तो आपस में इनको मांटना होगा लडाना होगा उसके लिए उन्होंने तात कालिक विद्वानों को कुछ लोब देकर कुछ भै दिखा करके और उट पटांग इस लोग लिखवा करके और हमारे धर्व करन्तों में घुसा दिये बहुत इस लोग जानते नहीं दे लिखना पर हमारे विद्वान तो थे किसी को तलवार की नोख पर और वादिया किसी को लोब देकर जहां जैसी रही इस्तिती तो एससे कुछ विवादास पद इस लोग हमारे ग्रमकों में डाल दीये जिस से समाज बिभाजित हो जाए और समाज में बिभाजन हो जाए तो उसका लाव वो लोग उठा सकता है पर हमारे धर्म सास्त्रों में कहीं भी आपसी द्वेस घरणा अत्वा किसी प्रकार के उच नीच की कोई बात नहीं है मानव सब्रका को सब को हिर्दे से लगाने की बात अता उसी मनुश्मिल्ती में कहा गया है बसुधेव कुटम्बकम सारी बस्दा हमारी कुटम्ब है अब एक कुटम्ब रहने वाले कोई छोड़े बड़े होते हैं क्या सब एक समाना लेकिन हम लोगों को विवाग जित करने के लिए हमारे लिए लड़ाया गया है और आज उनका वह सड़यंत्र बहुत तेजी से फलिवूत हो रहा है उसी में राजनेतिक लाव लेने वालों ने फर अपनी रोटिया से इकना प्रानम कर दिया और राजनेतिक लाव लेने के लिए लोगों ने और ज़्यादा जाती में समाज में अब तो बड़ी बिच्चतरवात भगवानों को लोगों ने बाट लिया परसराम जी हमारे हैं उन्होंने कहा अमुग जी हमारे हैं इंडिय हमारे हैं अरे भईया बगवानों को तो जातियों में मदवाटो भगवान भी कोई जातीय होती है का आज आवर्शकता है अपने भारत को अखंड रखने के लिए हमें अपने देश की रक्षा और फुरक्षा के लिए आवस्सक है कि हम सब लोग मिलकर के रहें और मिलकर के अपने राश्ट को उन्नती की और बढ़ाएं आपसी जगड़े में समय खराब न करें चाहे कोई किसी बढ़नका है वो सब हमारे अपने अंगेंग कोई बेद्वाव नहीं होना चाहिए अचा आप बचार करिए किसी मंदर में किसी से जाती पूछी जाती है क्या आज के समय में कता हो रही है किसी से जाती पूछी जाती है क्या अन्य शेतर हो रहा है किसी से जाती पूछी जाती है क्या representations यग्गों में धर्मसालाओं में भन्डारों में जाती नहीं पूछी जाती तो भही आपर प्रमाण पत्र में वहाँ जाती क्यूं पूछी जाती है हमारी सरकार है समझाती बाद भैला करके उसको पहले जाती मताओ हिंदू राश्ट है, हिंदू एक होना चाहिए, सब हिंदू हम समान हैं, सब एक हैं और सब हिंदू की आवाज होना चाहिए कि हमारा वारत हिंदू राश्ट बने और हम हिंदू का धर्म सनातर सदा सुरक्षित रहे, यह कभी मिटने वाला धर्म नहीं है महराज मनु ने मनु श्मर्दी लिख करके और समाज पर बड़ा उपकार किया फिर उस अनुरूप आच्रन करने वाला कोई नहीं मिल रहा था आप कहेंगे कि महराज जी तो मनु जी का जबर जस्ती पक्ष ले रहे मनु जी ने राम जी से प्राधना की कि प्रभो मैंने गरंद तो लिख दिया पर अक्षरसा उसके अनुसार चलने वाला कोई नहीं मिल रहा है जो पूरी तरह उसको चलके जी के दिखाए बर्म बर्म ने कहा कि मैं स्यम आऊँगा और अक्षर सह मनुश्मर्टी पर चलकर दिखाऊँगा तो महा मानव के रूप में परमातवासरी राम प्रगट हुए और परमातवासरी राम ने मनुश्मर्टी के ऊपर अक्षर सह चलकर के दिख़ाया है कि मानव का जीवन कैसा होना चाहिए राम जी ने किसी से द्वेस किया निसादों को भीलों को कौलों को क्रातों को क्या हिर्दे से नहीं लगाया कि सब्ली के बल नहीं खाए तो जिस मनु इश्मृती को आदर सुमान कर चले वाले राम सब को एड़े से लगाते हैं वे मनु इश्मृती किसी से द्वेस्पी भाव ना पैदा करने वाले वादे कैसे कैसे कैसे